गाइस अपने पिछले वीडियो में हम लोगों ने एक एक्सरसाइज देखी थी इन्हांसिंग टेक्स्ट ट्यूटोरियल्स, जिसमें मैंने आप लोगों को एक क्वेश्चन दिया था कि यार आप लोग को टेक्स्ट ट्यूटोरियल्स को इन्हांस करना है। आज हम लोग यहाँ पर क्या करने वाले हैं, एक नया कंपोनेंट बनाएंगे जिसका नाम होगा about about.js नाम का एक नया कंपोनेंट बनाएंगे और उस कंपोनेंट की सहायता से हम लोग स्टेट को समझेंगे कि स्टेट क्या होता है। ठीक है, तो ये था हमारा बहुत ही बेसिक सा टेक्स्ट ट्यूटोरियल्स वेबसाइट। हम लोग यहाँ पर करेंगे क्या कि जल्दी से अभी मैं इसको बंद करता हूँ यहाँ पर टर्मिनल को, ताकि थोड़ा बड़ा व्यू दिखे मुझे, और मैं यहाँ पर जल्दी से कंपोनेंट्स के अंदर एक नया कंपोनेंट बनाऊंगा जिसका नाम होगा about.js। और क्योंकि मैंने ES7 React Redux GraphQL snippet install किया हुआ है, इसलिए मैं यहाँ पर RFC लिखूंगा, मुझे मिल जाएगा react का फंक्शन बेस्ड कंपोनेंट। और ये एक्सटेंशन इतनी समझदार है, ये प्यारी इतनी समझदार है कि ये समझ गई कि यहाँ पर about.js जो है वो मेरे कंपोनेंट का नाम है, तो यहाँ पर about लिखना है
प्यारी समझ गई।
और इसीलिए ऑटोमेटिकली इसने यहाँ पर अबाउट लिख दिया। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, जल्दी से getbootstrap.com पे जाऊँगा और मैं यहाँ पर लूट कर लेकर आऊँगा एक कंपोनेंट getbootstrap.com से और एक बहुत ही बेसिक सा अबाउट कंपोनेंट। मैं देखता हूँ अकॉर्डियन मुझे कोई ढंग की मिल जाए जिसमें मैं अपनी वेबसाइट को डिस्क्राइब कर सकूँ, तो शायद मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। ठीक है, I am making a random component to be honest. मैं यहाँ पर एक क्लास ऐड करूँगा, div class name is equal to class name is equal to और यहाँ पर कंटेनर। ठीक है, और उसी के साथ साथ आप ये देख लेना कि कुछ रेड रेड कलर से ना आए। अगर ऐसा हो रहा है तो इसका मतलब आपने कोई ऐसा कंपोनेंट छोड़ा हुआ है जिसमें आपने जो क्लोजिंग वाला टैग है वो नहीं लगाया है। ठीक है, तो वो देख लेना। जैसे इनपुट अगर आप कॉपी करके लाते हो बूटस्ट्रैप से तो कभी कभी दिक्कतें कर देता है वो। ठीक है, तो अभी यहाँ पर देखते हैं कि हमारा अबाउट कंपोनेंट कैसा काम कर रहा है, बट लेकिन अबाउट कंपोनेंट को हमने यूज़ नहीं किया। तो मैं एक काम करूँगा कि ये जो हमारा नैव बार के बाद टेक्स्ट फॉर्म है, यहाँ पर मैं टेक्स्ट फॉर्म यूज़ ना करके अबाउट कंपोनेंट यूज़ करूँगा। तो मैं एक काम करता हूँ, जल्दी से मैं यहाँ पर लिखता हूँ अबाउट। ठीक है, और यहाँ पर मैंने अबाउट लिखा और ये देखो ये मुझे ऑटोमेटिकली बता रहा है कि क्या आप ये वाला कंपोनेंट यूज़ करना चाहते हो, क्या अबाउट कंपोनेंट को लेकर आऊँ। अगर आप इस पर क्लिक कर देते हो तो ये देखो इसने इंपोर्ट भी कर लिया आपका जो अबाउट वाला कंपोनेंट था। देख रहे हो कितना स्मार्ट है ये, कितना स्मार्ट है। और इसको इस तरह से आप सेव कर लो और ये टेक्स्ट फॉर्म कंपोनेंट तो यूज़ हो नहीं रहा है तो इसको कमेंट आउट कर दो तो ही भला है, आपकी react ऐप के लिए अच्छा रहेगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पर जल्दी से क्या करूँगा कि आऊँगा अपनी react ऐप में और देखो मेरा अभी अबाउट कंपोनेंट शो हो रहा है। एंड डेफिनेटली आप लोग यहाँ पर अपना कुछ डेटा डालोगे, मे बी आप बता रहे हो अपनी वेबसाइट के बारे में लोगों को, तो मैं काम करूँगा यहाँ पर अबाउट कंपोनेंट के अंदर ही एक हेडिंग डालूंगा। मैं कहूँगा यार H1। मैं इनफैक्ट क्या करता हूँ, सबसे पहले जो JSX है इसको थोड़ा सा मतलब टैब दे के यहाँ पर इंडेंट ठीक करके इसका, ताकि पता चले कि हाँ यार ये जो पर्टिकुलर HTML है ये इस अकॉर्डियन के अंदर है, ये अकॉर्डियन यहाँ पर बंद हो रहा है। ठीक है, तो थोड़ा सा इंडेंटेशन वगैरह आप कर सकते हो, ये काम प्रीटियर से भी आप कर सकते हो, बट अगेन हम लोग यहाँ पर अभी खूबसूरती बढ़ाने पर ध्यान नहीं देंगे, हम उल्टा ध्यान देंगे एक हेडिंग डालने पर और अबाउट अस मैं हेडिंग दूंगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर अबाउट अस हेडिंग दे दी और ये अबाउट अस यहाँ पर आ गया और इनके बारे में आ गया। और मे बी आप इसको H1 करना चाहें, और आप देख रहे हो किस तरह से मैं H1 को चेंज कर रहा हूँ तो ये भी चेंज हो जा रहा है। ये कमाल है ऑटो रीनेम टैग वाली एक्सटेंशन का, ठीक है। ऊपर नीचे अगर आप थोड़ी मार्जिन देना चाहते हो वो दे सकते हो आप। इसमें क्लास नेम लगा लो, क्लास नेम आप लगा सकते हो MY2, that depends upon your requirements यार। अगर आपको लगता है कि थोड़ी ज़्यादा मार्जिन देनी है MY3 लगा लो यार, ठीक है, MY3 लगा लो, तो वो तो आपकी रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करेगा, ठीक है। अबाउट अस मैंने यहाँ पर लिखा, इसके यू को कैपिटल शायद मैं करूँ तो अच्छा लगे, अपने हिसाब से आप लोग कर लेना वो सब चीज़ें। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे कि एक फीचर ऐड करेंगे इस वेबसाइट में। देखो ये तो मैंने बूटस्ट्रैप से कॉपी पेस्ट मारा है, ये तो आपको पता है, कोई मैंने नया काम नहीं करा है। लेकिन अभी यहाँ पर जो मैं करने वाला हूँ वो क्या है कि मैं डार्क मोड को इनेबल करूँगा। तो मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर बटन बनाऊँगा Enable Dark Mode. अब आइडियली आप लोग को वेबसाइट पर डार्क मोड इनेबल करने के लिए मे बी यहाँ पर मिले बटन या फिर यहाँ पर मिले बटन, बट हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर समझने के लिए स्टेट को यहाँ पर डार्क मोड जो है इनेबल करने का बटन बनाएंगे, ठीक है। तो ये मेरा कंटेनर यहाँ पे बंद हो रहा है सबसे एंड में, तो मैं क्या करूँगा यहीं पर एक बटन डालूंगा, ठीक है, और मैं लिख दूंगा Enable Dark Mode. और डार्क मोड को इनेबल करने के लिए मैं क्या करूँगा कि जैसे ही डार्क मोड इनेबल हो रहा है, मैं बेसिकली क्या करूँगा एक कलर लगा दूंगा यहाँ पर, CSS के थ्रू एक कलर सेट कर दूंगा पूरा यहाँ पर, और जो इसका कलर है अंदर वाले का उसको मैं वाइट कर दूंगा, ठीक है। अब आप देखना मैं ये काम कैसे करूँगा। तो मैं काम करूँगा कि यहाँ पर बटन्स को बूटस्ट्रैप से लेकर आऊँगा। सबसे पहला काम तो ये करूँगा, प्राइमरी बटन यूज़ करते हैं हम लोग, ठीक है। तो प्राइमरी बटन का जो टाइप है और क्लास है वो कॉपी कर लेता हूँ, वो यहाँ पर लगा दूंगा और मेरा काम हो जाना चाहिए, ठीक है। तो ये जो बटन मैंने यूज़ किया हुआ है इसकी टाइप को बटन कर दो, क्लास को BTN primary कर दो, तो ये कुछ इस तरह का बटन दिखेगा। एंड ऑब्वियसली आप शायद इसको एक और दूसरे कंटेनर में डालना चाहें, ठीक है, क्योंकि एक पूरा अपने आप में एक एंटाइटी है, तो आप इसको एक कंटेनर में डाल लो, थोड़ा सा ढंग का दिखेगा, ठीक है। और उस कंटेनर में आप MY3 दे दोगे तो थोड़ी सी दूरी भी बना के रखेगा ये वाई एक्सिस में। तो देखो ये वाई एक्सिस में थोड़ी इसने दूरी बना ली। Enable Dark Mode पर अगर मैं क्लिक करूँ तो मैं चाहता हूँ कि जैसे मैं क्लिक करूँ वैसे ही डार्क मोड इनेबल हो जाए और ये डिसेबल डार्क मोड हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि इस फीचर को इनेबल करने के लिए, या फिर मैं कहूँगा इस फीचर को इनेबल करने से पहले आप लोग को एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ। देखो यार, आप स्टाइल सेट कर सकते हो डायरेक्टली यहाँ पर। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पर स्टाइल is equal to करूँ तो मैं स्टाइल is equal to एक स्टाइल वेरिएबल दे सकता हूँ। मान लो मैं इसका नाम माई स्टाइल रख लूँ। अब ये माई स्टाइल क्या होगा? ये माई स्टाइल एक ऑब्जेक्ट होगा और मैं दिखाता हूँ ये ऑब्जेक्ट कुछ इस तरह से दिखाई पड़ेगा। किस तरह से दिखाई पड़ेगा दिखाता हूँ। तो मैं लिखूंगा let my style is equal to, ये एक ऑब्जेक्ट है, एक जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट है। मैं यहाँ पर मान लो लिख देता हूँ कलर रेड, ठीक है, और ये एक ऑब्जेक्ट है तो ये एक स्ट्रिंग होगी, एक जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट है। और मान लो मैं लिखता हूँ बैकग्राउंड, देखो CSS में आप इस तरह से लिखते हो ना, बैकग्राउंड डैश कलर, यहाँ पर आप कैमल केस में लिखोगे।
आपने अगर जावास्क्रिप्ट पढ़ी है थोड़ी सी भी ठीक से तो आप लोगों को यहाँ पर ये चीज़ मालूम होगी कि जब भी आप लोगों को जावास्क्रिप्ट के अंदर किसी भी एलिमेंट का स्टाइल वगैरह चेंज करना पड़ता है तो आप dot style dot background colour ऐसे लिखते हो, ठीक है, is equal to let us say cyan। मान लो मैं चाहता हूँ इसका स्टाइल चेंज करना, let us से मैं मान लो मैं चाहता हूँ नैव बार का स्टाइल चेंज करना, तो मैं बॉडी को खोलूँगा और यहाँ पर नैव बार को सेलेक्ट करूँगा और मैं यहाँ पर लिख दूँगा $0। $0 भी अगर आपको नहीं मालूम तो वो भी बता देता हूँ यहाँ पर। तो मैं जैसे ही यहाँ पर background colour is equal to cyan लिखूंगा या background colour is equal to red लिखूंगा, आप लोग यहाँ पर देखो कि इसके अंदर एक स्टाइल ऐड हो जाएगा बैकग्राउंड कलर रेड। अब ये स्टाइल यहाँ पर काम इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि ऑलरेडी इसमें ये स्टाइल सेट हो रखा है। तो मैं काम करता हूँ, मैं कुछ और चीज़ चेंज करता हूँ और मैं यहाँ पर dot style dot let us say align items करता हूँ या फिर मैं एनिमेशन डिले कर सकता हूँ। देखो सारी CSS की प्रॉपर्टीज़ यहाँ पर आ जा रही हैं, ठीक है, देख रहे हो आप लोग, ये सारी की सारी आ जा रही हैं, background size, block size, border। और मान लो मैं यहाँ पर बॉर्डर देना चाहता हूँ, border is equal to 2 pixel करना चाहता हूँ मान लो मैं, या फिर 7 पिक्सल सॉलिड रेड, ठीक है। तो ये देखो स्टाइल लग गया। तो आप जिस तरह से $0.style.border करना चाहते हो, बाय the way $0 बता दूँ, $0 वो एलिमेंट होता है गूगल क्रोम में जो आपने सेलेक्ट किया हुआ है। देखो $0 लिखा हुआ है यहाँ पर, आप $0 यूज़ कर सकते हो कंसोल में टू रेफर this element. आप $0 को तभी यूज़ करें जब आप क्रोम में हैं, यहाँ पर यूज़ मत करना $0 को, ठीक है। $0 मतलब वो एलिमेंट जिसको मैंने सेलेक्ट किया हुआ है, तो मैंने जिस एलिमेंट को सेलेक्ट किया हुआ है उसका स्टाइल डॉट बॉर्डर कर दो ये। तो मैं इस तरह से जावास्क्रिप्ट सेट कर सकता हूँ। डैश नहीं लगेगा यहाँ पर, कैमल केस यूज़ करता है जावास्क्रिप्ट, तो react भी कैमल केस ही यूज़ करेगा। React kind of raw JavaScript ही है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो मैंने कलर को रेड किया, बैकग्राउंड कलर को ब्लू किया, और ये जो स्टाइल था वो मैंने यहाँ पर डाल दिया, style is equal to this. तो जैसे ही मैंने स्टाइल is equal to ये डाला, आप लोग देखो यहाँ पर कि जो ये वाला कंटेनर है इसके अंदर ये सारी की सारी प्रॉपर्टीज़ आ गई, देख रहे हो आप लोग, सारी प्रॉपर्टीज़ आ गई इसके अंदर। ब्लू हो गया बैकग्राउंड, फिर इसके बाद ये चीज़ जो है इसका कलर रेड हो गया, ये देखो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर आ चुकी हैं, ठीक है। तो मैं इस तरह से स्टाइल चेंज कर सकता हूँ। तो यहाँ पर डार्क मोड को इनेबल करने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि इन्हीं कलर्स के साथ गेम खेलेंगे। तो देखो यहाँ पर मैंने लिखा बैकग्राउंड कलर, मान लो मैं ब्लैक कर देता हूँ और कलर मैं वाइट कर दूंगा, ठीक है। तो बैकग्राउंड कलर को मैं ब्लैक कर दूंगा, तो ये ब्लैक हो गया, कलर वाइट हो गया, देख रहे हो कलर वाइट हो गया। अब मैं इसको ज़रा रिलोड भी कर लेता हूँ, क्योंकि मैंने बॉर्डर रेड सेट कर दिया जो कि अच्छा नहीं दिख रहा था। अब मैं चाहता हूँ ये अकॉर्डियन का आइटम्स हैं ये भी मेरे जो है कुछ इस तरह से हो जाएं कि सब कुछ ब्लैक ब्लैक दिखे, ठीक है। तो मैं आप लोग को यहाँ पर दिखाता हूँ, जो मेरा style is equal to my style है वो मैं इसमें तो डालूंगा ही डालूंगा, उसी के साथ साथ अकॉर्डियन में भी डाल दूंगा। अच्छा, यहाँ पर मेरी एक नज़र पड़ी एरर में, मैंने कहीं ना कहीं क्लास यूज़ कर दिया क्लास नेम की बजाय। कहाँ पर किया है मैंने ये काम, मैंने यहाँ पर किया है, तो मैं इसको ठीक कर लूँगा, ये ठीक हो जाएगा। तो अब कुल मिलाकर मुझे क्या करना है कि जो स्टाइल मैंने बनाया style is equal to my style, सबसे पहले तो मैं क्या करना चाहता हूँ, बैकग्राउंड काला किसका करना चाहता हूँ, इस अकॉर्डियन का करना चाहता हूँ। मैं रिलोड करके एरर से निजात पाता हूँ, अभी तक नहीं पाया मैंने निजात इस एरर से। What is this, मैंने क्लास कहाँ यूज़ किया है, ओके यहाँ पर यूज़ किया क्लास is equal to, मुझे रिप्लेस करना पड़ेगा।
क्लास नेम से सारी क्लासेस को, जहाँ जहाँ class is equal to use हुआ है वहाँ class name is equal to use कर दो, रिप्लेस ऑल कर देते हैं, सेव कर लेते हैं। और हाँ अभी जो है काम हो जाना चाहिए। हाँ हो गया काम। अब मुझे क्या करना है, दो काम करने हैं। एक तो यहाँ पर आप ये बटन देख रहे हो, इसमें मुझे जो बैकग्राउंड कलर है, जो इसका बैकग्राउंड कलर है उसको मुझे ब्लैक करना है डार्क मोड के लिए, ठीक है, और इसके कलर को भी वाइट करना है। तो अगर मैं कुछ ऐसा कर दूँ तो काइंड ऑफ मेरा डार्क मोड इनेबल हो जाएगा, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ कि जो ये बटन है इसके अंदर मैं स्टाइल दे देता हूँ। तो जहाँ जहाँ मेरा class name is equal to accordion button collapsed है, मैं यहाँ पर style is equal to my style दे देता हूँ। तो एक मैंने किया, दूसरा भी ढूंढता हूँ मैं, दूसरा यहाँ पर आ गया, यहाँ भी style is equal to my style देता हूँ। और तीसरा कहाँ पर है, एक और होगा बटन हमारा, कहाँ गए भाई तुम, बटन तीन होने चाहिए बटन यार, एक दो, तीसरा कहाँ गया, तीसरा कहाँ गया, मिल गया। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ भी डाल दूँगा। उसी के साथ साथ सेम चीज़ मैं अकॉर्डियन बॉडी में भी डाल दूंगा। तो अकॉर्डियन बॉडी के अंदर भी मुझे यही काम करना है, ये सारे के सारे स्टाइल्स मैंने डाल दिए, ठीक है। तो ये देखो तीनों में मैंने स्टाइल डाल दिया। अब ये देखो मेरा डार्क मोड इनेबल हो गया। अब ये कितना अच्छा लग रहा है वो आप छोड़ दो यार, ठीक ठाक लग रहा है, उतना भी बुरा नहीं लग रहा है, बट अभी आप कुछ ऐसा समझ लो कि हमने डार्क मोड को इनेबल कर लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ तो देखो डार्क मोड मेरा इनेबल हो जा रहा है। अब अगर इस स्टाइल को मैं एक स्टेट वेरिएबल बना दूँ तो मैं यहाँ पर Enable Dark Mode पर क्लिक करके इस स्टाइल को चेंज कर सकता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, अपने usestate hook को यूज़ करूँगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिंपली लिखूंगा कि let my style is equal to, मैं क्या करूँगा, let my style is equal to, मैं लिखूंगा यूज स्टेट। तो मैं usestate hook का इस्तेमाल करूँगा और यहाँ पर मैं माई स्टाइल को हटा देता हूँ, मैं कंट्रोल एक्स कर देता हूँ और मैं यहाँ पर एक कांस्टेंट बनाता हूँ और मैं लिखूँगा यहाँ पर माई स्टाइल और सेट my style, यहाँ पर सेट my style मैं कर दूँगा। और यहाँ पर जो इनिशियल स्टेट होगी मेरे स्टाइल की वो कुछ इस तरह से दिखाई पड़ेगी, ठीक है। ये इनिशियल स्टेट हो गई। एंड ऑब्वियसली मैं यहाँ पर यूज स्टेट को जो है इंपोर्ट करूँगा react में से, तो यूज स्टेट, ठीक है, मैं यूज स्टेट को इंपोर्ट करूँगा। तो ये मेरी स्टेट है। अब मैं सेट my style करके, इनफैक्ट मैं इसको भी कैमल केस कर देता हूँ, सेट my style का यूज़ करके चेंज कर सकता हूँ स्टेट को। तो मैं करूँगा क्या, मैं यहाँ पर एक एरो फंक्शन बनाता हूँ। मैं यहाँ पर लिखूँगा जो इसका ऑन क्लिक है, यानी कि इस बटन पर अगर कोई भी क्लिक करे, मैं चाहता हूँ कि इस बटन पर कोई भी क्लिक करे तो मेरा टॉगल स्टाइल रन हो। टॉगल स्टाइल एक फंक्शन होगा, ठीक है। टॉगल स्टाइल क्या करेगा, टॉगल स्टाइल डार्क को लाइट में, लाइट को डार्क में कन्वर्ट करेगा, ठीक है। और यूज स्टेट के साथ साथ मैं क्या करूँगा कि ये तो मैंने यहाँ पर कुछ इस तरह से कर ही दिया है, ठीक है। मैं toggle style is equal to एक एरो फंक्शन बनाऊंगा, ठीक है। और ये एरो फंक्शन क्या करेगा, ये यहाँ पर जो मेरी माई स्टाइल है, मैं लिखूँगा डॉट कलर, अगर ये वाइट है अगर ये वाइट है तो क्या करूँगा मैं, अगर मेरा जो थीम है वो वाइट है तब मैं क्या करूँगा, मैं सेट my style का इस्तेमाल करते हुए कुछ ऐसा करूँगा। कैसा करूँगा, एक ऑब्जेक्ट बनाऊँगा और ये वाला ऑब्जेक्ट जो है इसको इन्वर्ट कर दूँगा। किस तरह से इन्वर्ट करूँगा मैं इस ऑब्जेक्ट को, मैं बेसिकली जो मेरा कलर है उसको मैं ब्लैक कर दूंगा और बैकग्राउंड कलर को वाइट कर दूंगा। वरना मैं क्या करूँगा, एल्स मैं क्या करूँगा, सेट my style करूँगा, यानी कि मेरी जो स्टेट है मैं उसको चेंज करूँगा और यही रहने दूंगा वाइट, और बैकग्राउंड कलर यहाँ पर क्या करूँगा, मैं बैकग्राउंड कलर कर दूंगा ब्लैक, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखते जाओ, मैं एक चीज़ और करूँगा, मैं बटन के टेक्स्ट को भी एज अ स्टेट यूज़ करना चाहता हूँ। तो मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि हम एक से ज़्यादा स्टेट भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर यूज़ स्टेट का इस्तेमाल करूँगा। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा बटन टेक्स्ट और मैं btn text लिखता हूँ इसको, set btn text is equal to use state, और इनिशियल क्या होगा, Enable Dark Mode, ठीक है। और मैं सेट btn text जो है, जिसको मैं यहाँ पर कैमल केस बनाऊंगा जस्ट फॉर रीडेबिलिटी, मैं चाहता हूँ कि ये फंक्शन मैं रन कर दूँ अगर कलर वाइट है तो मैं ये रन करते हुए मैं Enable Dark Mode, तो यहाँ पर क्या होगा, डार्क मोड इनेबल हो चुका है। तो अब मैं इस टेक्स्ट को चेंज करते हुए इनेबल लाइट मोड कर दूंगा। क्या कर दूंगा, इनेबल लाइट मोड। और वरना मैं क्या करूँगा, वरना मैं btn text को कर दूंगा Enable Dark Mode, और ऑब्वियसली मैं इस btn text को यूज़ भी करूँगा। उप्स, लाइट करना है और इसको डार्क करना है, ठीक है। तो मैंने कुछ इस तरह से कर दिया Enable Dark Mode, ठीक है। अब यहाँ पर देखते जाओ अब क्या होगा, मैं इसको सेव करूँगा और ऑब्वियसली यहाँ पर जहाँ इनेबल ये चीज़ मैंने लिखी हुई है Enable Dark Mode, यहाँ पर मैं btn text का इस्तेमाल करूँगा, सेव करूँगा। I hope कोई एरर ना आए। देखा, आ गया error, toggle style is not defined. Okay, let me see, toggle style is not defined, हाँ ओके। तो मैं यहाँ पर कॉन्स्ट लिखूंगा, const toggle style is equal to, ठीक है, और सब कुछ ठीक है। Enable Dark Mode मैंने किया तो देखो उल्टा हो रहा है, लाइट मोड कर दिया, उल्टा हो रहा है, उल्टा हो रहा है, उल्टा हो रहा है, ठीक करना पड़ेगा, ठीक करना पड़ेगा। चलो यार, इसको भी ठीक करने के लिए मुझे एक काम करना पड़ेगा, लाइट को डार्क से रिप्लेस करना पड़ेगा, डार्क को लाइट से रिप्लेस करना पड़ेगा। तो जहाँ पे डार्क लिखा है वहाँ पे लाइट कर देता हूँ, जहाँ पे लाइट लिखा है वहाँ पर डार्क कर देता हूँ और देखता हूँ फिर क्या होता है। तो इनेबल लाइट मोड मुझे यहाँ पर करना है और यहाँ पर मुझे Enable Dark Mode करना है, और बाय डिफ़ॉल्ट मेरा डार्क मोड है और यहाँ पर मैं enable, in fact by default यार मैं वाइट मोड करना चाहता हूँ और उसके बाद मैं डार्क मोड इनेबल करने के लिए बोलना चाहता हूँ। तो मैं इन सब चीज़ों को ऐसे ही रहने देता हूँ। क्या करूँ, क्या करूँ, क्या करूँ, ओके। तो मैं ये कर सकता हूँ कि इसको ब्लैक कर देता हूँ, इसको वाइट कर देता हूँ, वाइट और ब्लैक को स्वैप कर देता हूँ, ठीक है। जहाँ ब्लैक वहाँ वाइट, जहाँ वाइट वहाँ ब्लैक, जहाँ ब्लैक वहाँ वाइट, जहाँ वाइट वहाँ ब्लैक, जहाँ ब्लैक वहाँ वाइट, जहाँ वाइट वहाँ ब्लैक, ठीक है। हाँ अब ठीक है, Enable Dark Mode, ये देखो डार्क मोड इनेबल हो गया। हाँ मुझे पता है बहुत अच्छा नहीं लग रहा है और अगर पूरे पेज पर होता तब शायद थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता, बट अगर मैं इसको कुछ CSS का इस्तेमाल करके इस वाले कंटेनर को, ये जो मेरा ये वाला कंटेनर है, इसको अगर मैं थोड़ा बड़ा कर लूँ, मैं कुछ इसकी जो विड्थ है उसको कुछ इस तरह से 100% कर दूँ, 100% नहीं, मैं इसको 100 VH करूँगा, VW sorry. तो मैं इसको अगर 100 VW कर दूँ। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ और करूँगा मैं एक चीज़ और करूँगा कि जब भी मैं डार्क मोड को इनेबल कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक बॉर्डर भी सेट करूँगा। बॉर्डर मैं कर दूँगा 2 पिक्सल सॉलिड वाइट। तो जब जब मैं डार्क मोड इनेबल कर रहा हूँ, यानी कि कलर वाइट कर रहा हूँ, तब तब मैं ये काम करूँगा। तो मैं यहाँ पर इसको पेस्ट कर देता हूँ क्योंकि यहाँ पर मैं डार्क मोड को इनेबल कर रहा हूँ। और I think that should do. अभी देखता हूँ कैसा लग रहा है। हाँ, ठीक ठाक सा लग रहा है। और Enable Dark Mode मैंने किया, इनेबल लाइट मोड मैंने किया तो ऐसा आ गया, डार्क मोड मैंने किया तो ये आ गया। शायद मुझे 1 पिक्सल ही रखना चाहिए इसको, 2 पिक्सल थोड़ा ज़्यादा हो गया। और इसको मैं 1 पिक्सल कर देता हूँ, बॉर्डर 1 पिक्सल सॉलिड वाइट। हाँ, अब थोड़ा ठीक लगेगा। डार्क मोड, हाँ बढ़िया लग रहा है। देखो अभी सारे के सारे बॉर्डर्स आ गए हैं, सब कुछ बढ़िया लग रहा है और डार्क मोड भी इनेबल हो गया। Now this might not be the best website, ऐसा नहीं है कि इस तरह का डार्क मोड आपको कहीं चाहिए, बट ये सेटिस्फाइंग लग रहा है अभी। अगर मैं इसको Enable Dark Mode कर दूँ, इनेबल लाइट मोड कर दूँ तो ठीक ठाक अभी ये दिख रहा है। तो देखो कुछ इस तरह से स्टेट वेरिएबल्स का इस्तेमाल करके आप लाइट मोड और डार्क मोड इनेबल कर सकते हो अपनी वेबसाइट पर। यूजुअली हम क्या करते हैं, बॉडी का चेंज करते हैं, जो हमारी बॉडी होती है उसका जो डार्क मोड होता है उसको चेंज करते हैं। Enable Dark Mode में एक यहाँ पर स्विच लगाते हैं। अगर मैं आप लोगों को फॉर्म्स में दिखाऊं और यहाँ पर मैं रेडियो बटन आप लोग को दिखाऊं, अलग अलग तरह के रेडियो बटन्स हैं, तो ये जो स्विचेस हैं ये इस तरह का दिखाते हैं, डार्क मोड, लाइट मोड। तो इस तरह का हम यूज़ करेंगे तो अच्छा रहेगा। तो आने वाले वीडियोज़ में हम जब अच्छे projects बनाएंगे तब वहाँ पर हम लोग देखेंगे कि किस तरह से इस चीज़ को किया जा सकता है। ये एक बहुत ही बेसिक इंट्रोडक्टरी वेबसाइट थी, इसमें मैंने राउटर का इस्तेमाल भी नहीं किया है। तो मैं क्या करूँगा, अबाउट कंपोनेंट की जगह पर वापस से टेक्स्ट फॉर्म कंपोनेंट को मैनुअली लेकर आऊँगा और आगे मैं आप लोग को ये दिखाऊंगा कि किस तरह से राउटर का इस्तेमाल करके ये काम किया जा सकता है। इंपोर्ट कर लेता हूँ टेक्स्ट फॉर्म को और अबाउट को कमेंट आउट कर देता हूँ ताकि react शिकायत ना करे। अभी भी कर रही है react शिकायत, कहाँ पर कर रही है? ओके, तो ये कह रही है कि यार आपने ना ये जो ट्रिपल इक्वल टू है वो यूज़ नहीं किया, आप बहुत बुरे हो। चलो यार मैं अच्छा बन जाता हूँ, ट्रिपल इक्वल टू यूज़ कर लेता हूँ। तो कुल मिलाकर ये एक वार्निंग देता है react हमेशा जब भी आप इक्वालिटी ऑपरेटर को यूज़ करते हो, आप चेक करते हो इक्वालिटी को। तो यहाँ पर इसने और भी कोई वार्निंग दी है क्या मेरे को, क्या दी है? Expected triple equal to instead saw double equal to. तो मैं एक काम करता हूँ, इसको दोबारा से कंपाइल करता हूँ। कहीं ना कहीं तो मैंने गलती करी है, कहाँ पर करी है मैंने ये मुझे देखना है। तो यहाँ पर अभी अभी नहीं करी, अभी सब कुछ ठीक है। तो 1226, तो मैंने लाइन नंबर 12 में भी किया है कुछ ना कुछ। 1226 नहीं, अब ठीक हो गया, अब सब कुछ ठीक हो गया, अब ये कंपाइल हो गया सक्सेसफुली। वो पुरानी वार्निंग्स दिखा रहा है ऊपर। सो I hope कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा और आप लोगों को समझ में आ गया यार कि स्टेट क्या होती है। और यार बड़ी खतरनाक ऐप मैंने बना ली है और मैं आप लोगों के रिस्पॉन्सेज का इंतज़ार करूंगा। इस ऐप को जल्दी से रैप करते हैं। तो यार अगर अभी भी किसी ने कमेंट नहीं करा इस वाले वीडियो में, अगर आपने अपने फंक्शन को कमेंट नहीं करा तो जल्दी से कमेंट कर लेना, क्योंकि जल्दी मैं इसका वीडियो बनाने वाला हूँ जिसमें हम इसके सॉल्यूशन को देखेंगे। मैंने आप लोगों से रिस्पॉन्सेज इसलिए रिक्वेस्ट करे हैं क्योंकि यार अगर हम सब लोग एक भी फंक्शन टेक्स्ट से रिलेटेड देंगे तो ये बहुत अच्छी यूटिलिटी बन जाएगी। तो हम लोग शायद इसको यूज़ भी करें फ्यूचर में। मैं इसको गिटहब पे तो डाल ही दूंगा वैसे भी। तो अगर हम लोग इसको यूज़ करते हैं एज अ यूटिलिटी तो यार मज़ा आएगा, मतलब देख रहे हो आप इस तरह से कर सकते हो और फिर क्लियर टेक्स्ट कर सकते हो, आप कन्वर्ट टू लोअर केस कर सकते हो, कुछ भी लिख कर अपर केस कर सकते हो। कभी कभी इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ जाती है यार रोज़मर्रा ज़िंदगी में। सो यार सब लोग अभी इस playlist को ज़रूर एक्सेस कर लेना, यहाँ क्लिक करके सेव कर लेना, यहाँ क्लिक करके बुकमार्क कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.